नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम मैथ्स के बेस्ट बुक के बारे में बात करेंगे। इन दोनों बुक का कंपेयर करेंगे। पहला बुक हमारे पास है शारदा पब्लिकेशन का, SD Yadav सर का ये बुक है, और दूसरा बुक आप देख सकते हैं कि RS Agrawal का एस चांद का ये बुक है। इन दोनों बुक में से कौन सा बुक आपको लेना चाहिए, कौन सा बुक आपके एग्जाम के लिए ज़्यादा उपयोगी होगा, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए हम इन दोनों बुक का कंपेयर करते हैं कि इन दोनों बुक में से कौन सा बुक है ज़्यादा बेहतर है हर एक मामले में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास शारदा पब्लिकेशन अंक गणित है, जो कि एसएससी और बाकी जो भी एग्ज़ाम होते हैं, जैसे बैंक पीओ हो गया, क्लर्क हो गया, रेलवे हो गया, पुलिस का एग्ज़ाम हो गया, एसआई सीआई एसआई का एग्ज़ाम हो गया, कांस्टेबल का एग्जाम हो गया, एमबीए हो गया, एनडीए हो गया, सीडीएस हो गया, सभी एग्जाम के लिए ये दोस्तों बुक इंपॉर्टेंट है। दूसरा बुक हमारे पास है नवीनतम नवीन अंक गणित, RS Agrawal का ये बुक है और एस चांद का ये बुक है। तो हालांकि मार्केट में एस चांद, ये जो एस चांद है बहुत ज़्यादा फेमस है, बट इस वीडियो को आप लोग अच्छे से देख लीजिए तो आप लोग को इन दोनों बुक में से पता चल जाएगा कि कौन सा ज़्यादा बुक कौन सा बुक ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे, पहले अंक गणित को देखेंगे तो अंक गणित में आप देखेंगे कि हर एक एग्जाम को ये कवर करते हैं, ठीक है, हर एक एग्जाम को ये कवर करते हैं। और यहाँ पे ये शारदा पब्लिकेशन का ये बुक है, ठीक है। और ये जो एडिशन है, पहला एडिशन 2010 में दोस्तों आया था, और ये ये जो एडिशन है मेरे पास, ये नवीनतम एडिशन है, मार्केट में यही एडिशन मिल रहा है 2021 में, 21 वाला। और ये तेरहवां संस्करण है, ठीक है, चार सौ अस्सी रुपये एम आर पी है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ एस एन 2022, मतलब यहाँ जहाँ से भी मैंने बुक लिया है उसके पास ये बुक 2022 में पहुँचा है, मतलब ये लेटेस्ट एडिशन है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका कंटेंट अगर देखेंगे, दोनों बुक का कंटेंट देखेंगे तो इस वाले बुक में आप देखेंगे टोटल 35 एक्सरसाइज को कवर किया गया है, ठीक है, मैथ्स के 35 एक्सरसाइज को कवर किया गया है इस वाले बुक में। और वही अगर RS Agrawal के बारे में बात करें तो RS Agrawal में अगर आप देखेंगे, पहले RS Agrawal का एमआरपी देख लेते हैं, तो एमआरपी पाँच सौ पचहत्तर रुपये RS Agrawal का। और यहाँ पे नंबर ऑफ पेज आप देखेंगे RS Agrawal में तो छः सौ चौंसठ पेज आपको देखने को मिलेगा। वही आप यहाँ पे SD Yadav में देखेंगे तो नौ सौ तैंतालीस पेज देखने को मिलेगा। एमआरपी मैंने बता दिया पाँच सौ पचहत्तर रुपये, और इस बुक का एमआरपी जो है वो कितना है, इस बुक का एमआरपी चार सौ अस्सी रुपये है, ठीक है। तो इन दोनों में तो फ़र्क आपको दिख गया। और बुक में ज़्यादा पेज है, SD Yadav में आपको नौ सौ तैंतालीस पेज देखने को मिलेंगे और यहाँ पे छः सौ चौंसठ मैंने बताया आपको। और जो इंडेक्स है उसको कंपेयर कर लेते हैं अब, ठीक है। इंडेक्स कंपेयर करने से पहले मैं बता दूं कि RS Agrawal का जो बुक है दोस्तों 2022 एडिशन का आपको मिल जाएगा, क्योंकि मेरे पास जो बुक है वो 2022 एडिशन का है। इस बुक में आपको टेक्स्ट बुक का पास मिल जाएगा 21 दिन का, तो ये भी फ्री है इस बुक के अंदर। और यहाँ पे 10 परसेंट डिस्काउंट का कूपन भी है इस बुक के अंदर, जो कि कोई ये सभी के साथ मिल जाता है, ठीक है। आगे देखिएगा कंटेंट के बारे में, कंटेंट देखिएगा, कंटेंट से पहले मैं बता दूं कि इसका प्रिंटिंग क्वालिटी, RS Agrawal का प्रिंटिंग क्वालिटी और पेपर क्वालिटी दोनों अच्छा है। वही SD Yadav का भी बात करें तो इसका भी प्रिंटिंग क्वालिटी आपको अच्छा ही दिख रहा होगा, ठीक है। दोनों का प्रिंटिंग क्वालिटी और पेपर क्वालिटी अच्छा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देखेंगे तो RS Agrawal में एक्सरसाइज ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अंक के पहले भाग में देखेंगे अंकीय अंक गणितीय योग्यता के आधार पे जो चैप्टर है वो रखा गया है। दूसरे भाग में आपको जो डीआई होते हैं, ग्राफ होते हैं, उनको रखा गया और तीसरे भाग में आप देख सकते हैं जो मिसलेनियस बच गए उनको रखा गया है। टोटल आपको 48 एक्सरसाइज देखने को मिलेंगे, वही आपको SD Yadav में 35 एक्सरसाइज देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। तो दोनों में हम देख लेते हैं विषय सूची दोनों का हम देख लेते हैं। हालांकि मैंने सेपरेट वीडियो, वीडियो बनाया उसमें बताया दोनों के विषय सूची के बारे में। यहाँ देखिएगा संख्या पद्धति, वर्गमूल, उसके बाद घात घातांक, भिन्न, सिंप्लीफिकेशन, एलसीएम एचसीएफ, अनुपात समानुपात, आयु, मिश्रण, पार्टनरशिप, औसत, परसेंट, लाभ हानि, बटा, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, काम समय, time and work, pipe and cistern, time distance, उसके बाद रेलगाड़ी, नाव, नदी, क्षेत्रफल, उसके बाद आयतन, प्रिज्म, पिरामिड, उसके बाद बहुभुज एवं उनके कोण, त्रिकोणमिति, वृत्त, जीवा, चाप एवं स्पर्श रेखा, त्रिभुज, निर्देशांक, ज्यामिति, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, उसके बाद बीज गणितीय सूत्र, उसके बाद आप देखेंगे तो सारणीय रेखा, सारणीय मतलब टेबुलर जो ग्राफ होता है उसके बारे में बताया जा रहा है। लाइन ग्राफ हो गया, हिस्टोग्राम हो गया, बार ग्राफ हो गया, पाई चार्ट हो गया, ठीक है। तो ये 35 एक्सरसाइज में इस बुक में मैथ्स को कवर किया गया है। वही अगर हम बात करें RS Agrawal के बारे में तो RS Agrawal में टोटल 48 एक्सरसाइज है, बट इसमें क्या किया गया, जो ग्राफ है ना उसके लिए अलग अलग चैप्टर यहाँ दिया गया है। इस बुक में भी हालांकि दिया हुआ है, बट इस बुक में कुछ चैप्टर को एक साथ दे दिया गया है। मैं RS Agrawal का भी विषय सूची आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा number system, S F L C M, decimal, simplification, square and cube root, average, उसके बाद problem on number, age, surds indices, percentage, profit loss, ratio proportion, partnership है, कंपाउंड है, सिंपल इंटरेस्ट है, यहाँ पे कंपाउंड प्रोपोर्शन है, टाइम एंड वर्क है, पाइप एंड सिस्टर्न है, उसके बाद प्रॉब्लम ऑन ट्रेन हो गया, बोट एंड स्ट्रीम हो गया, मिक्सर हो गया, एलिगेशन हो गया, सिंपल इंटरेस्ट हो गया, उसके बाद यहाँ कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, एरिया हो गया, वॉल्यूम ऑफ सॉलिड हो गया, रेस हो गया, कैलेंडर हो गया। इसमें कुछ आपको रीजनिंग के टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे, रेस, कैलेंडर, क्लॉक है, स्टॉक के शेयर, ये एक्स्ट्रा टॉपिक है, ट्रू डिस्काउंट बटा है, ये सभी बुक में आता है।
इसमें केवल परसेंटेज में दिया हुआ है वो चीज़। उसके बाद आप देखेंगे अलजेब्रा, बैंकर डिस्काउंट हो गया। उसके बाद आप देखेंगे linear equation in two variable, quadratic equation, trigonometry, त्रिकोणमिति मतलब trigonometry, line and angle, triangle, quadrilateral, circle और पॉलीगन। उसके बाद आप देखेंगे ये ग्राफ वाला पोर्शन है, हर एक टाइप के ग्राफ इसमें शामिल किए गए हैं। Number series, fraction, histogram, coordinate geometry, prism and pyramid. तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा एक्सरसाइज आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ तक तो RS Agrawal ने बाजी मारा इंडेक्स में। उसके बाद हम देखते हैं कि जो एक्सरसाइज है, जो चैप्टर है, वो किसमें ज़्यादा अच्छा दिया हुआ है। तो ये भाग वन हो गया। भाग वन में पहला एक्सरसाइज आप देख सकते हैं संख्या पद्धति। तो यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे आप देखेंगे तो सबसे पहले एक बार कोड, यहाँ पे क्यूआर कोड दिया हुआ है, जिससे आप स्कैन करके इस पूरे एक्सरसाइज का ऑफिशियल आंसर की देख सकते हैं, मतलब इस पूरे एक्सरसाइज को आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो कोचिंग जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, इस बुक से आप पढ़ पढ़िए, उसके बाद इनके वीडियो से आप देख सकते हैं। तो ये बेनिफिट आपको इस बुक के अंदर देखने को मिलेगा। जो कॉन्सेप्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट, वो काफ़ी ज़्यादा क्लियर और अच्छा लिखा गया है इस बुक के अंदर, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाला है। हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से अरेंज करके सजा के यहाँ बताने की कोशिश किया गया है। नंबर ऑफ एग्जाम्पल आपको 10, 15, 20 एग्जाम्पल देखने को मिल जाएंगे, बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल आपको देखने को नहीं मिलेंगे, बट पूरे एग्जाम्पल में ही आपके पूरे एक्सरसाइज कवर हो जाते हैं। तो एग्जाम्पल बनाइए, जैसे इस रूल को बताया गया तो इस रूल से रिलेटेड जो भाग विधि है उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ मुझे अच्छा लगा कि रूल समझा के उससे रिलेटेड क्वेश्चन उसके साथ ही दिया गया है, ठीक है। आगे यहाँ देखिएगा एग्जाम्पल आपको काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिलेंगे। जो मेन एग्जाम्पल है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये आपको आ, मतलब जो भी फार्मूला है, जो भी कॉन्सेप्ट है उससे रिलेटेड एग्जाम्पल पहले बताया गया, उसके बाद मेन एग्जाम्पल आपको बताया गया। और एग्जाम्पल का संख्या यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह एग्जाम्पल मैंने बोला, और कुछ एग्जाम्पल वहाँ पे होंगे तो बीस से पच्चीस से पच्चीस से तीस एग्जाम्पल होंगे पहले एक्सरसाइज में। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि एक्सरसाइज वन में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीक्वेंस में अरेंज किया गया है। सबसे पहले 2020 है, 2019 है, 2018 है, तो इस तरह से एग्जाम प्रीवियस ईयर एग्जाम के क्वेश्चन को अरेंज किया गया है। और इसमें सभी एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, या फिर एनडीए हो, बैंक हो, सभी एग्जाम के। जैसे यहाँ बैंक पीओ 2010 का क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा और ये सभी क्वेश्चन ऑफिशियल है, ठीक है, ऑफिशियल क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, वही क्वेश्चन आपको इस बुक के अंदर देखने को मिलेंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा है इसमें, इस बुक में काफ़ी ज़्यादा है। और इस बुक में नंबर ऑफ पेज कम होने का एक रीज़न है कि यहाँ पे दो कॉलम में इन्होंने बना के दिया है, क्योंकि पेपर जो बुक का साइज़ है SD Yadav के बुक के साइज़ से काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा लार्ज साइज़ है। और यहाँ पे देखिएगा कॉल दो कॉलम में बना के दिया है, वही SD Yadav में आप देखेंगे तो एक ही कॉलम में आपको एक्सरसाइज देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे जाके मैं दिखाऊंगा अभी, ठीक है। तो पहले एक्सरसाइज में आपको 118 क्वेश्चन मिल जाएगा, 118। और ये दूसरा एक्सरसाइज का यहाँ से शुरू होता है, प्रश्नावली, यहाँ उत्तर है, मतलब पहला उत्तर है आपको, आंसर की के बाद उत्तर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे।
आप देख सकते हैं ये आंसर की के बाद उत्तर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो डिटेल है, जो सॉल्यूशन है वो डिटेल में है, स्टेप वाइज है, आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा, आसानी से आप इसके सॉल्यूशन को समझ सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। बुक को पढ़ने में आपको मज़ा आएगा। सभी के पास यही बुक होता है, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं सभी के पास ये बुक ज़रूर होता है, ठीक है। बट आपके पास दोनों बुक को पहले कंपेयर कर लीजिए, फिर आप लोग डिसाइड कीजिएगा कि कौन सा बुक आपको लेना है। दूसरा दूसरा एक्सरसाइज देखिएगा वन का बी, तो वन के बी में आपको ज़्यादा क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, मतलब यहाँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कलेक्शन नहीं है, बेसिक क्वेश्चन है। और यहाँ पे बेसिक क्वेश्चन जो पंद्रह है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पंद्रह क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा और साथ में आंसर की आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। सॉल्यूशन मैंने बताया जैसा कि बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। तो पहला एक्सरसाइज हो गया नंबर सिस्टम, वही हम बात करें यहाँ भी नंबर सिस्टम आपको देखने को मिलेगा एस डी यादव में। और यहाँ कॉन्सेप्ट को भी यहाँ भी बहुत अच्छे तरीके से क्लियर किया गया, हर एक नंबर को बताया गया है, हर एक चीज़ को समझाया गया है, ठीक है। और इस बुक में जो एक स्पेशल चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पे आपको यहाँ टाइप बता दिया गया है कि इस एक्सरसाइज में नंबर सिस्टम में 14 टाइप के, 14 टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। कौन सा टाइप किस प्रकार का है सभी बताया गया है, सभी कुछ बताया गया है। यहाँ पे आगे जब देखेंगे आप, यहाँ पे देखेंगे जो अगला एग्जाम्पल है वो भी टाइप वाइज आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। एग्जाम्पल या क्वेश्चन दोनों टाइप वाइज आपको देखने को मिलेगा। पहले टाइप को ए बी, ए बी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है और जो क्वेश्चन है एग्जाम्पल है एक साथ लिख दिया गया, उसके बाद यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट बताया गया, उसके बाद इन सभी एग्जाम्पल का एक साथ सॉल्यूशन आपको बता दिया गया। तो ये चीज़ आपको RS अग्रवाल से अलग देखने को मिलेगा। RS अग्रवाल में जो एग्जाम्पल है वो टाइप वाइज नहीं है, क्वेश्चन जो है वो टाइप वाइज नहीं है, रेंडमली है। तो टाइप वाइज क्वेश्चन बनाना है वो बनाना है या अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आपको चाहिए तो आप एस डी यादव को यादव के इस बुक को लीजिए, अच्छा बुक है दोस्तों। आगे दोस्तों अगर हम देखेंगे तो सॉल्यूशन इस बुक का काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, हर एक चीज़ को एक्सप्लेन किया गया अच्छे तरीके से, कहीं भी ट्रिक का यूज़ नहीं किया गया, कॉन्सेप्ट पे ध्यान दिया गया। अगर मेरा मानना है कि अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है तो आप कोई भी एग्जाम के कोई भी क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं टाइप टू में भी आपको इसी तरह के कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, बॉक्स में आपको कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा और साथ में आपको सॉल्यूशन बहुत ही अच्छे तरीके से कॉन्सेप्चुअल सॉल्यूशन दिया गया है और अच्छा सॉल्यूशन दिया गया है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो ट्रिक आप अपने आप से बना सकते हैं, ठीक है। पहले आपको समझ में आना चाहिए तभी आप क्या कर सकते हैं कि उसको सॉर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ देखिएगा हर एक क्वेश्चन टाइप वाइज है और टाइप का नाम लिखा गया है। यहाँ देखिएगा तीसरा टाइप है योग अंतर और गुना पे आधारित प्रश्न है और ये तीसरा टाइप में केवल एक ही पार्ट है, ठीक है। और ये सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद भाग विधि की लंबी भाग विधि की लंबी विधि पर आधारित प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो हर एक टाइप को बताया गया है कि कौन सा टाइप किस प्रकार का है, किस प्रकार के क्वेश्चन आपको हर एक टाइप में देखने को मिलेंगे। तो एस डी यादव में ये चीज़ मुझे अच्छा लगा। और इस बुक में भी हालांकि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा हर एक, जैसे भाज्यता पे आधारित प्रश्न है उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, फिर सॉल्यूशन आपको बता दिया गया है यहाँ पे।
ठीक है, काफ़ी अच्छे हर हर एक टाइप को इसमें कवर किया गया है और काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट है और काफ़ी अच्छा कंटेंट है इस बुक का दोस्तों। विविध हो गया मतलब मिसलेनियस हो गया, जो बाकी सब क्वेश्चन बच गया उसको मिसलेनियस में रखा गया है। टोटल फोर्टीन टाइप में इसको डिवाइड किया गया, मतलब इस बुक के केवल एग्जाम्पल को आप पढ़ लेते हैं, केवल एग्जाम्पल को तैयार कर लेते हैं तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। पूरा क्वेश्चन भी नहीं बनाना है, केवल एग्जाम्पल बना लीजिए तो इस बुक का कॉन्सेप्ट आप क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, वही आर एस अग्रवाल में आपको पूरा बनाना होगा, तो आर एस अग्रवाल में मेरे हिसाब से मेहनत ज़्यादा है, इस बुक में मेहनत कम है। जल्दी से आप तैयार कर सकते हैं, अच्छे से तैयार कर सकते हैं, परफेक्ट तैयार कर सकते हैं। बेहतर तैयारी के लिए आपको एस डी यादव लेना चाहिए। अब यहाँ देखिएगा, यहाँ जो एक्सरसाइज है वो भी टाइप वाइज आपको देखने को मिलेगा। पहला टाइप देखिएगा, प्राकृतिक संख्याओं पर आधारित प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इस बुक में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रैंडमली देखने को मिलेंगे। वही आर एस अग्रवाल बुक में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो थे वो सीक्वेंस में देखने को मिले थे। सबसे पहले जो नया क्वेश्चन है उसको पहले रखा गया है, जो पुराना क्वेश्चन है उसको लास्ट में रखा गया है। बट इस बुक में ऐसा नहीं है। इस बुक में खासियत है कि टाइप वाइज आपको क्वेश्चन एक्सरसाइज और एग्जाम्पल में भी टाइप वाइज देखने को मिलेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसमें देखने को मिलेंगे और कुछ नहीं, जितने भी क्वेश्चन है सभी के सभी क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ठीक है, आप देख सकते हैं। और क्वेश्चन का संख्या अच्छा खासा है। ठीक है, मैं आपको क्वेश्चन का संख्या दिखा देता हूँ। तो 118 या एक सौ उनचास, एक सौ अस्सी और यहाँ पे देखेंगे तो एक सौ पंचानवे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। वही आर एस अग्रवाल में लगभग एक सौ तैंतीस से एक सौ तैंतीस क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो एक सौ तैंतीस से एक सौ पंचानवे क्वेश्चन का संख्या इस बुक में ज़्यादा है। और यहाँ देखिए हर एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट से स्टेप वाइज है इसमें सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। सॉल्यूशन आप बिल्कुल समझ सकते हैं। इस बुक को दोस्तों मैंने पढ़ा हुआ है, बहुत ही अच्छा मुझे बुक लगा। ये आर एस अग्रवाल से तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एस डी यादव को बुक कर लीजिए। एस डी यादव का बुक है, आर एस अग्रवाल से कहीं ज़्यादा गुना ज़्यादा बेहतर है। हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए ये बुक अच्छा है। इस बुक का तो इंग्लिश में बुक आता है आर एस अग्रवाल का, बट इस बुक का मुझे पता नहीं है कि एस डी यादव का इंग्लिश में आता है या नहीं आता है, इसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं, दोनों बुक को कंपेयर कर सकते हैं। हर एक एक्सरसाइज को एस डी यादव में काफ़ी अच्छे तरीके से बताया गया है। ये बुक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मोटा है, तो एक चीज़ का आप केवल ध्यान रखिएगा कि बीच में आप देख लीजिएगा, बीच में कहीं ऐसा इस तरह से फटा हुआ हो तो आप नहीं लीजिएगा, मतलब अच्छा बुक लीजिएगा। ठीक है, जहाँ से भी आप लीजिएगा। लिंक आपको इस बुक इन दोनों बुक का डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। ठीक है, बुक का कंडीशन आप देख लीजिएगा। ठीक है, हालांकि ये मोटा बुक है तो मुझे लगता है कि सब में ये कंडीशन है, आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा, क्योंकि ये दो पार्ट में, मतलब इतना मोटा बुक में होगा तो बाइंडिंग आपको कहीं ना कहीं कमी देखने को मिल जाएगा। ठीक है ना, बट इस बुक का जो कंटेंट है, पेपर क्वालिटी है, पेज क्वालिटी है, प्रिंटिंग क्वालिटी है, हर एक चीज़ आपको बेहतर देखने को मिलेगा। सॉल्यूशन काफ़ी अच्छे तरीके से देखने को मिलेगा। हर एक एक्सरसाइज को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया गया है। ये ज्योमेट्री वाला पोर्शन हो देख ले देख सकते हैं। ठीक है, और अंत में कुछ पेज आपको कलरफुल देखने को हालांकि मिल जाएंगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इस बुक का जो कंटेंट है वो बेहतर है दोस्तों, तो इस बुक को आप लीजिए, इस बुक से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और मैथ से आप अच्छे स्कोर गेन कर सकते हैं, क्योंकि इस बुक में टाइप वाइज क्वेश्चन है। और मैथ्स को अच्छा करना है तो हर एक टाइप के क्वेश्चन को आपको जानना है कि आपको कितने टाइप के क्वेश्चन बनाने हैं, कितने टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस तरह से उनको अप्रोच करना है। तो इस मामले में मुझे, मुझे लगता है कि मैं एस डी यादव को दस में से दस नंबर दूंगा, एक नहीं दस में से नौ दूंगा। एक नंबर इसलिए काटूंगा क्योंकि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको कम से कम ये लोग क्या करते हैं सीक्वेंस में अरेंज कर देते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है। और इस बुक को मैं दस में से सात नंबर दूंगा क्योंकि इस बुक में कुछ ना कुछ मुझे कमी लगता है। एक तो टाइप वाइज क्वेश्चन नहीं है और टाइप वाइज एग्जाम्पल भी नहीं देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा कम है, एग्जाम्पल थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था, कम से कम तीस तीस एग्जाम्पल हर एक एक्सरसाइज में होना चाहिए था, जो कि आपको नहीं देखने को मिलेगा। किसी एक्सरसाइज में नौ एग्जाम्पल देखने को मिलेगा, किसी में दस एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। तो RS अग्रवाल में एग्जाम्पल कम है, एक्सरसाइज ज़्यादा है। तो एग्जाम्पल आपको ज़्यादा देना चाहिए था, भले एक्सरसाइज में क्वेश्चन कम दे कम देते तो चल जाता। तो ये चीज़ मुझे कमी लगा, तो दस में से सात नंबर और इसको दस में से नौ नंबर मैं दूंगा। तो आप लोग को एक बेसिक आइडिया लग गया होगा कि कौन सा बुक आपको लेना चाहिए। तो मेरे हिसाब से आपको शारदा पब्लिकेशन का अंक गणित आपको लेना चाहिए, इससे बेहतर बुक मेरे पास है अभी फ़िलहाल नहीं है। और जो एसएससी का बुक आता है, एसएससी का जो पिनेकल पब्लिकेशन का बुक आता है या राकेश यादव का बुक आता है, आ, वो कब लेना चाहिए, जब आप इन दोनों में से इन दोनों बुक को सॉल्व कर चुके हैं तब उसको सॉल्व कर सकते हैं आप। तो एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है। हालांकि ये आपको ज़रूरत नहीं होगा, फिर भी आपको एग्जाम ओरिएंटेड बुक चाहिए तो यूथ का बुक ले सकते हैं, राकेश यादव का बुक ले सकते हैं, किरण पब्लिकेशन का जो एसएससी रेलवे का बुक आता है वो ले सकते हैं। बट उन दोनों से ज़्यादा ज़रूरी पहले ये बुक है क्योंकि टाइप वाइज आपको समझना है, ठीक है। टाइप वाइज आपको काफ़ी कम बुक में देखने को मिलेंगे। स्पीडी का भी बुक आता है, उसमें भी टाइप वाइज मिलता है, बट हालांकि उसमें क्वेश्चन बहुत कम है और उसमें केवल ट्रिक भरा हुआ है, तो कॉन्सेप्ट नहीं है। तो जो बच्चे पढ़ चुके हैं वो ट्रिक को अप्लाई करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। जो बच्चे अभी तैयारी स्टार्ट किए हैं उनके लिए एस डी यादव ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि आप लोग को कौन सा बुक लेना चाहिए, ये आपके लोग के ऊपर है। अगर इन दोनों में से कोई भी बुक आपको लेना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से जाके आप इन दोनों बुक को परचेज कर सकते हैं, ठीक है ना। वीडियो आप अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.